अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा आज का जो टॉपिक है हमारा वो है equation of motion by graphical method, यानी आप Equation of Motion को ग्राफिकली कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कैसे उसको फॉर्म कर सकते हैं, आज वो हम सीखेंगे। Graphical Method समझने के लिए सबसे पहले तो आपको slope, area under the graph और कुछ बेसिक कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए, सही है। अब वो बेसिक कंडीशंस के बाद ही जब आप ग्राफ को सॉल्व करने बैठेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली यहाँ पे आप किस तरह से इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो उस बेसिक कंडीशन के लिए मैं एक, अ, मैं वैसे वीडियो बना भी चुका हूँ इस ग्राफ के ऊपर कि आप स्पीड टाइम ग्राफ या डिस्टेंस टाइम ग्राफ के लिए जो भी कर्व फॉर्म करेंगे उसका एरिया अंडर द ग्राफ क्या होगा, उसका slope कैसे निकालेंगे, उसका ग्रेडियंट कैसे निकालेंगे, तो एक सेपरेट वीडियो मौजूद है, मैं लिंक भी लगा दूंगा इसमें। मज़ीद फर्दर अगर इसमें कोई क्वेश्चंस होंगे तो मैं इसके लिए अलग से वीडियो भी बना सकता हूँ। फ़िलहाल मैं डायरेक्टली जंप करूँगा उस पॉइंट पे जहाँ पे हमें एक्चुअली Equation of Motion का ग्राफ समझना है। तो ये वाली वीडियो हमारे पास बेसिकली उसका ग्राफ समझने की होगी, देन हम Equation of Motion सॉल्व कर सकेंगे। सही, शुरुआत करते हैं पहले कि देखें ग्राफ जब हमें बनाना है तो ग्राफ बनाने के लिए आपके पास सबसे पहले तो एक्सेस होने चाहिए। तो आप दो एक्सेस का इस्तेमाल करेंगे, ऑब्वियसली टू डायमेंशनल हम ग्राफ बनाने जा रहे हैं। तो दो एक्सिस का मतलब है आप एक एक्स एक्सिस कंडीशन कर रहे हैं ऑब्वियसली और एक वाई एक्सिस की कंडीशन कंसीडर कर रहे हैं। सही है। वाई एक्सिस पे नॉर्मली आप velocity को कंसिडर करते हैं, एक्स एक्सिस पे टाइम को, क्योंकि इस बात को समझाया जा चुका है कि वाई एक्सिस पे हमेशा डिपेंडेंट क्वांटिटीज़ होती हैं और एक्स एक्सिस पे हमेशा इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज़ होती हैं। ओके, तो इस ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज़ या डिपेंडेंट क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, अगेन ये सारा जो प्रोसेस है, ये सारी बातें हैं, सारी ग्राफ को समझाते वक्त समझाई जाती हैं, तो वो मेरे वीडियो पे मौजूद होगा, प्रीवियस वीडियो पे, वो आप देख लीजिएगा। फ़िलहाल मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। आपने दो एक्सेस पिक कर लिए हैं, एक एक्सेस पे टाइम है Y axis X, X axis पे, और वाई एक्सिस पे आपके पास velocity मौजूद है। देखिए मुझे Velocity-Time Graph ड्रॉ करना है, उसका कर्व ड्रॉ करना है। तो उसका कर्व ड्रॉ करने के लिए आप ऑब्वियसली एक ईजीएस्ट ग्राफ फॉर्म करेंगे, कर्व फॉर्म करेंगे, वो है स्ट्रेट लाइन। अभी जो आपके सामने ग्राफ नज़र आ रहा है ये ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है। ज़ीरो का मतलब है बिल्कुल ओरिजिन से, बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ से स्टार्ट हो रहा है।
इसका मतलब ये है कि initial velocity at time zero आपके पास ज़ीरो है, यानी इनिशियल velocity मैंने कहाँ से कंसिडर की है, ज़ीरो से। तो क्योंकि मुझे एक जनरल इक्वेशन बनानी है और मैं चाह रहा हूँ कि वो ज़ीरो कंडीशन वाली ना हो, यानी मेरी इनिशियल velocity कुछ ना कुछ हो, चाहे वो वन मीटर पर सेकेंड ही क्यों ना हो, तो मैं इस ग्राफ को एक्चुअली ज़ीरो से नहीं बनाऊंगा। फॉर ज़ीरो टाइम, यानी कि जब मैं स्टॉप वॉच ऑन करने जा रहा हूँ तो मैं चाह रहा हूँ कि उस पॉइंट पे कुछ ना कुछ velocity हो, क्योंकि वो मेरी मर्ज़ी है कि मैं velocity को कौन से पॉइंट से काउंट करना चाह रहा हूँ। ओके, तो मेरी अभी यहाँ पे जो शर्त है या मुझे जो ज़रूरत है वो है किसी पर्टिकुलर वैल्यू के साथ वाली velocity की। सही है भाई, ज़रा देखते हैं इसको हम कैसे फॉर्म करेंगे। तो आप क्या करेंगे, इस कर्व को थोड़ा सा ऊपर से शुरू करेंगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आपके पास यहाँ पे velocity की इनिशियली कुछ ना कुछ वैल्यू मौजूद है, यहाँ पे कोई ना कोई वैल्यू वैल्यू आपके पास velocity की मौजूद है, वो टेन हो सकती है, फाइव हो सकती है, जो भी होगी वो मेरे पास यहाँ पे मौजूद है। इस इनिशियल velocity को आपके पास हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं यू से, सही है, क्योंकि बुक के अंदर इनिशियल velocity u कंसिडर की गई है तो मैं इसको u से ही कंसिडर करूँगा। तो इनिशियल velocity अब कुछ ना कुछ हो गई है क्योंकि जनरल फार्मूला है, तो मैं इसको फ़िलहाल किसी वेरिएबल से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ which is small u. Okay, कुछ देर के बाद velocity बढ़ती है, टाइम गुजरता है। टाइम पहले फॉर एग्जांपल ज़ीरो था, यहाँ पे, यहाँ पे वन हुआ, टू हुआ, थ्री हुआ और सो ऑन बढ़ते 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 मैंने एक पर्टिकुलर टाइम के बाद दस सेकंड के बाद, पंद्रह सेकंड के बाद स्टॉप वॉच बंद किया और कहा भाई मेरी velocity यहाँ पे ख़त्म हुई। तो जहाँ पे velocity ख़त्म होगी इस पॉइंट पे मैं कहूँगा this is my final velocity. Okay, तो फाइनल velocity को आप रिप्रेजेंट कैसे करेंगे यहाँ पे, v से। तो यहाँ से यहाँ तक की जो velocity, देखें ग्राफ किसी भी पॉइंट पे बने, मेजरमेंट हमेशा x और y के ऊपर होती है। तो मैं पॉइंट कहीं पे भी लूँ तो मेरे पास मेजरमेंट हमेशा कहाँ से होगी, velocity की, इसकी ग्राफ से। तो जैसे जैसे टाइम गुजरा है आपके पास velocity इस पॉइंट से बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई और इन द एंड किस पॉइंट पे आके रुकी, किसी डिफरेंट पॉइंट के ऊपर। तो इनिशियली फॉर एग्जांपल मैंने velocity 10 मीटर पर सेकंड ली हुई थी, तो सर अब आप जो रुके हैं वो 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड पे आके रुके हैं। It means your initial velocity is 10 which is u and your final velocity is 50 which is v. Okay, <clears throat> यहाँ तक बिल्कुल इनिशियल स्टेज है। ये भी सारी चीज़ें ग्राफ में डिस्कस की जाती हैं, पर फिर भी मैंने इसको थोड़ा सा एलेबोरेट कर दिया है कि यहाँ पे हुआ क्या है। सही है भाई।
ओके, आगे बढ़ते हैं। अब देखें, अब GRAPH को हमें अपने तौर पे सॉल्व करना है। जब GRAPH को सॉल्व करना होता है तो आपने GRAPH को कंप्लीट करना होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक डॉटेड लाइन ड्रॉ करी है, आपको नज़र आ रहा होगा, सही है। इस जगह पे जो मैंने डॉटेड लाइन ड्रॉ करी है, इस, इस लाइन की बात कर रहा हूँ, ये मैंने खुद से ड्रॉ करी है ताकि मैं GRAPH को सिंप्लीफाई कर सकूँ। मैंने आपको ग-, शुरू करने से पहले बताया था ना, slope और एरिया अंडर द GRAPH। तो इसके लिए आपको GRAPH को प्रॉपरली, अ, कंप्लीट करने की ज़रूरत होती है, उसको कोई शेप बनाने की ज़रूरत होती है। तो देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे डॉटेड लाइन ड्रॉ करी और मज़ीद GRAPH को आसान करने के लिए मैं एक लाइन और ड्रॉ करूँगा फ्रॉम इट्स सेंटर, यानी कि जहाँ से इनिशियल velocity स्टार्ट हो रही थी वहाँ से एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन मैंने आपके सामने ड्रॉ कर दी। ओके, <clears throat> तो आप देख सकते हैं कि आपके पास अब ये जो GRAPH है वो ग्राफिकली मुझे कंप्लीट नज़र आ रहा है, सही। अच्छा जी, अब क्या-क्या चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं? एक तो इनिशियल velocity नज़र आ रही है, दूसरी फाइनल velocity नज़र आ रही है और तीसरी चीज़ है टाइम। तो टाइम हम वहीं तक नोट करेंगे जहाँ पे हमारी फाइनल velocity ख़त्म हो रही है। इनिशियल जहाँ से स्टार्ट हुई थी वहाँ से मेरा टाइम स्टार्ट होगा, ओके, और जहाँ पे फाइनल मेरी हो गई है, जहाँ पे मुझे अपने ऑब्जेक्ट को रोक देना है, अपने आप को रोक देना है, तो वहाँ पे आपका टाइम भी फाइनल हो जाएगा। इससे आगे हम टाइम को काउंट नहीं करेंगे, सही है। अच्छा जी, अब आगे क्या करना है? आगे सिर्फ इतना करना है कि मुझे इसी GRAPH को सिंप्लीफाई करना है और अपनी Equation of Motion के लिए इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करके अपनी वो तीन इक्वेशंस बनानी है। अच्छा, एक काम और आपको रहेगा कि मुझे हर लाइन को देखें ना, आपके पास काफ़ी सारी लाइंस ड्रॉ हो गई हैं, तो हर लाइन को कोई ना कोई नाम देना पड़ेगा। तो हम नॉर्मली करते ही हैं कि अल्फ़ाबेट्स लिख देते हैं उन लाइंस को, उन मेजरमेंट्स को सिंप्लीफाई करने के लिए। तो आप गौर कर सकते हैं कि यू जो आपके पास velocity है, तो मैंने उसके लाइन सेगमेंट को, लाइन को रिप्रेजेंट करने के लिए ओ और ए लिख दिया है। यानी आपके पास जो GRAPH इनिशियल स्टेजेस पे बन रहा है इनिशियल velocity के लिए वो ओ ए है, सही है। और फाइनल velocity के लिए जो GRAPH की लाइन आ रही है वो बेसिकली बी सी है, सही है। तो इस तरह से आप यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स को यूज़ करेंगे। और हाँ, जिस लाइन के लिए काम कर रहे हैं वो ए बी लाइन है। तो अब आप यहाँ पे लाइंस को कंसिडर करके अपनी मेजरमेंट्स को शो करेंगे, क्योंकि ये ए ओ और ए बी और बी सी ये क्या चीज़ है, ये इन सब लाइंस की मेजरमेंट्स हैं। अगर मुझे इनकी वैल्यू बता दी जाए, for example five, for example ten, for example fifteen, तो इसका मतलब ये है कि मेरे पास इनकी वेरिएबल के साथ साथ इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू भी मौजूद है। फ़िलहाल क्योंकि हमें जनरलाइज फार्मूला ड्राइव करना है तो मुझे इनकी वैल्यूज़ की ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है।
तो ये आपके पास थोड़ा सा GRAPH का इंट्रोडक्शन था, ओके। और इस GRAPH के अंदर हमने और भी बहुत सारे काम करने हैं, जैसे कि सबसे पहले तो आप slope निकालेंगे, ये वाला काम आपने करना है। उसके बाद एरिया अंडर द GRAPH भी निकालेंगे, ये वाला काम करना है। और एक शेप का GRAPH निकालेंगे जिसको आप ट्रेपेजियम कहते हैं। तो इन तीनों कंडीशन से आप इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2 एंड इक्वेशन नंबर 3 तीनों को ड्राइव कर रहे होंगे, सही है। तो होपफुली आपको ये GRAPH समझ में आया होगा Equation of Motion का। नेक्स्ट वीडियो में मैं इस GRAPH को इस्तेमाल करके फर्स्ट Equation of Motion ड्राइव करके दिखाऊंगा, और आप इसको समझें। अगर ना समझ में आए इस वीडियो को दोबारा देखें, किसी भी पॉइंट पे प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें, मैं इसको आसान से आसान मज़ीद आसान करके समझाने की कोशिश करूँगा। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।